Hello guys, welcome to special education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो दोस्तों, बहुत अच्छी न्यूज़ है सभी कैंडिडेट्स के लिए। जैसा कि आप लोग देख सकते हो, फाइनली आप लोगों की जो एग्ज़ाम डेट है 28 दिसंबर की RRB NTPC की, वो आप लोगों की कंफर्म हो चुकी है। एंड इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आरआरबी ग्रुप डी की एग्ज़ाम डेट क्या है, ठीक है। एंड इसके अलावा आप लोगों को ये भी पता होगा कि RRB ministerial and isolated categories के admit card भी आउट हो चुके हैं, वो सब आप चीज़ों को पता होगा। अभी मैं आप लोगों को ऑफिशियल नोटिस दिखा देता हूँ एग्जाम डेट का, RRB NTPC का and RRB group D. Group D की टेंटेटिव है, कंफर्म नहीं है, बट RRB NTPC 28 दिसंबर कंफर्म हो चुकी है। इसके अलावा आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कौन से स्टेट से कितने कैंडिडेट्स ने फॉर्म फिल किया है, ताकि आप लोगों को कंपटीशन का पता लग जाएगा कि मेरे स्टेट में कितना कंपटीशन है, कितनी सीट्स वगैरह, तो पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखना, उसके बाद ही लाइक करना। मैं अभी आप लोग को लाइक करने के लिए नहीं बोल रहा, पहले वीडियो को पूरा एंड तक देखो। वीडियो अच्छी लगे, अगर लगे कि हाँ वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई है, कुछ फैक्ट्स के साथ चीज़ें बताई है, तो प्लीज़ वीडियो को then like कर देना, चाहे अभी मत करना आप, ठीक है। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लेना। तो चलिए दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। एंड स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और देना चाहूँगा। अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हो या फिर आप प्राइवेट जॉब से लेना चाहते हो, तो मैं आप लोगों को एक website बताना चाहता हूँ, S P E C I A S special Naukri N A U K R I dot com, special Naukri dot com नाम की website पर जाकर आप जितनी भी प्राइवेट जॉब्स निकली है जो आपके आसपास स्टेट्स में अवेलेबल है, या फिर जितनी भी गवर्नमेंट जॉब्स है, गवर्नमेंट जॉब्स की आपको बहुत सारी साइट्स मिल जाएगी, लेकिन प्राइवेट जॉब की बहुत कम साइट है जिसमें कि आपको अपनी प्राइवेट जॉब से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि कौन से एरिया में जॉब है, एचआर का नंबर मिल जाएगा आपको, उनका ईमेल एड्रेस मिल जाएगा, डायरेक्ट कॉल करके उनका एड्रेस भी मिल जाएगा ऑफिस का। तो आप पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो, कौन सी टाइप की जॉब है, कौन सी पोस्ट है, कैसे अप्लाई करना है, सब कुछ। सो जाके ज़रूर विजिट कर लेना। अगर आप सरकारी नौकरी की देखना चाहते हो उसकी भी इंफॉर्मेशन मिलेगी, प्राइवेट जॉब्स की जानकारी लेना चाहते हो तो उसकी भी इंफॉर्मेशन मिलेगी। सो इसको गूगल में टाइप कर लेना या फिर यूआरएल में टाइप कर लेना, आपके सामने website खुल जाएगी। तो चलिए फटाफट मूव करते हैं हमारे वीडियो के मेन चीज़ पर जिसके लिए वीडियो बनाई है। सो दोस्तों, ये परसों मीटिंग हुई थी और उस मीटिंग में उन्होंने जो प्रेजेंटेशन दिखाई थी ये उसका स्क्रीनशॉट है। सो इन्होंने बताया था कि आपके एग्ज़ाम कब कब होने हैं और इन्होंने डेट्स दिया और इन्होंने मीटिंग में साफ साफ बोला है। क्या बोला वो मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा। पहले इन्होंने बोला आइसोलेटेड और मिनिस्ट्रियल कैटेगरीज के लिए जो आपकी 1663 वैकेंसीज है, इसके लिए एक लाख one point zero three lakh candidates ने रजिस्टर्ड किया है और इसका जो एग्ज़ाम होगा वो आपका 18 दिसंबर से होगा और इसके जो कॉल लेटर्स है, admit कार्ड्स है, वो ऑलरेडी आ चुके हैं, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को सबको पता है। इसके अलावा इन्होंने बोला था आपकी जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है one two thousand nineteen non technical popular category, जिसको एनटीपीसी बोलते हैं, इसके जो आपकी 35,208 पोस्ट निकली थी और 1.26 करोड़ कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया है, एक करोड़ छब्बीस लाख कैंडिडेट्स ने एनटीपीसी को अप्लाई किया है।
इसका जो एग्ज़ाम होगा वो आपका 28 December 2020 को कंफर्म है। उन्होंने अपनी जो मीटिंग चल रही थी, कॉन्फ्रेंस चल रही थी, उन्होंने स्पेशल ये चीज़ बोली है कि इसका जो एग्ज़ाम होगा वो 28 December twenty eighth of December 2020 को होगा और 28 December से लेकर मार्च 2021 तक आपके एनटीपीसी के एग्ज़ाम चलेंगे, ठीक है। एंड अगर मैं लेवल वन की बात करूँ या मैं ग्रुप डी की बात करूँ तो ग्रुप डी के जो आपके एग्ज़ाम है, पहले इसकी वैकेंसीज बात कर लेते हैं, इतनी वैकेंसीज है और 1.15 करोड़ कैंडिडेट्स ने ये वाला फॉर्म भरा है। तो ग्रुप डी के लिए इन्होंने बोला जो आपके एग्ज़ाम की डेट रखी गई है वो अप्रैल 2020 रखी गई है, ठीक है, अप्रैल 2021 रखी है। बट इन्होंने बोला ये जो ग्रुप डी की एग्ज़ाम डेट है ये आपकी टेंटेटिव है, ये आपकी कंफर्म नहीं है। बट जो एनटीपीसी की डेट है ये आपकी डेफिनेटली कंफर्म है, 28 December से आप लोग के एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं। सो प्लीज़ अपनी प्रिपरेशन को बिल्कुल भी ढीला मत छोड़ना, बूस्ट करो प्रिपरेशन, अच्छे से लगे रहो, अब आप लोगों का टाइम है, ठीक है। बाकी टोटल आप देखना चाहते हो ये है। अब हम बात कर लेते हैं कि किस कौन से एनटीपीसी एग्ज़ाम में कौन से स्टेट से कितने कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया, ताकि आप लोगों को एक कंपटीशन का ओवरऑल आइडिया लग जाएगा कितना कंपटीशन है आप लोगों के स्टेट से। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, दोस्तों जैसा कि स्क्रीन पर देख सकते हो, state wise candidate detail for this advertisement number NTPC category CBT starts for twenty eighth of December twenty twenty। मतलब जो आपका एनटीपीसी का एग्जाम 28 December 2020 से स्टार्ट होगा, उसका इन्होंने कैंडिडेट्स की स्टेट वाइज डिटेल बताई है। अगर I think आप लोगों को ये विजिबल होगा, अगर नहीं विजिबल तो जो मैं बोल रहा हूँ उस पर फोकस करना। अंडमान और निकोबार से 511 कैंडिडेट्स ने रजिस्टर्ड किया या अप्लाई किया। आंध्र प्रदेश से पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार छः सौ पचहत्तर लोगों ने अप्लाई किया। अरुणाचल प्रदेश से एक हज़ार सात सौ उनतीस, आसाम से एक लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ सत्तावन, इसके अलावा बिहार से पंद्रह लाख बासठ हज़ार नौ सौ तिरासी, चंडीगढ़ से ग्यारह हज़ार एक सौ छत्तीस, छत्तीसगढ़ से दो लाख सत्तावन हज़ार आठ सौ चौरानवे, दादर एंड नागर हवेली से पाँच सौ तिरानवे, दमन एंड दीव से दो सौ चौबीस, दिल्ली से दो लाख सैंतीस हज़ार सात सौ छिहत्तर कैंडिडेट्स, गोवा से नौ सौ ग्यारह कैंडिडेट्स, गुजरात से तीन लाख उन्नीस हज़ार चार सौ सत्रह कैंडिडेट, हरियाणा से हरियाणा से पाँच लाख सतहत्तर हज़ार तीन सौ इकहत्तर कैंडिडेट, हिमाचल प्रदेश से चौंतीस हज़ार सात सौ सैंतीस कैंडिडेट, जम्मू एंड कश्मीर से पिचहत्तर हज़ार एक सौ इकसठ कैंडिडेट, झारखंड से चार लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ छब्बीस कैंडिडेट, कर्नाटका से दो लाख सत्तासी हज़ार पाँच सौ तिरानवे कैंडिडेट, केरला से पाँच लाख उनसठ हज़ार दो सौ ग्यारह कैंडिडेट्स, लक्षद्वीप से एक सौ अठारह, इसके अलावा मध्य प्रदेश से सात लाख अट्ठानवे हज़ार पाँच सौ एक, महाराष्ट्र से सात लाख साठ हज़ार चार सौ नौ, मणिपुर से चार हज़ार सात सौ सत्ताईस, मेघालय से दो हज़ार नब्बे, मिजोरम से छः सौ नौ, नागालैंड से दो हज़ार एक सौ पचपन, उड़ीसा से दो लाख इक्यासी हज़ार और अदर नेशन से नौ सौ अठारह, पुडुचेरी से दस हज़ार छः सौ पचहत्तर, पंजाब से एक लाख नब्बे हज़ार नौ सौ तिरानवे, राजस्थान से तेरह लाख तरतालीस हज़ार एक सौ पैंतालीस, सिक्किम से थ्री फिफ्टी थ्री कैंडिडेट्स और तमिलनाडु से छः लाख इक्कीस हज़ार आठ सौ पैंतालीस कैंडिडेट, तेलंगाना से तीन लाख पैंतीस हज़ार एंड त्रिपुरा से दोस्तों है दस हज़ार दो सौ सतासठ, उत्तर प्रदेश से पच्चीस लाख साठ हज़ार और उत्तराखंड से एक लाख आठ हज़ार, वेस्ट बंगाल से छः लाख तेईस हज़ार चार सौ तैंतालीस। और यहाँ पे टोटल आप देख सकते हो one point two five crore, एक करोड़ पच्चीस लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ चौबीस कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया। तो आप देख सकते हो कि आपके स्टेट में कितना कॉम्पिटिशन है। अगर दोस्तों मैं ओवरऑल सभी स्टेट्स की बात करूँ तो सबसे ज़्यादा जो फॉर्म भरे गए हैं वो उत्तर प्रदेश, यूपी से भरे गए हैं। सो इतना कंपटीशन देख के आप लोग घबराना मत, बस अपनी प्रिपरेशन बूस्ट रखो। बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो लॉकडाउन में ढीले हो गए थे और इवन यार कुछ कैंडिडेट्स तो ऐसे हैं जो कि अभी भी नहीं मान रहे कि 28 दिसंबर से आप लोग का एग्ज़ाम होने वाला है और वो सीरियसली नहीं ले रहे अपनी पढ़ाई को। और कल भी I think दो दिन पहले मैंने दो या तीन दिन पहले एक वीडियो अपलोड की थी एग्ज़ाम डेट से रिलेटेड, जो कि आपकी N D T V N D T V की website पर आया था, ठीक है। और उसके नीचे भी किसी एक्चुअली एक या दो कैंडिडेट्स थे जिन्होंने बोला था कि सर एग्ज़ाम नहीं होगा, आप चाहो तो मेरे कमेंट का स्क्रीनशॉट ले लो, तो आपका ये वाला जो एग्ज़ाम है ये कंफर्म 28 दिसंबर से नहीं होंगे। चलो सबके अपने अपने लॉजिक होते हैं, अपने अपनी सोच होती है, तो वो ठीक है। बट मेरा कहने का मतलब है बहुत सारे कैंडिडेट्स अभी इस टाइम जो पढ़ाई को है वो अपनी लाइटली ले रहे हैं, तो आप इस टाइम अपनी पढ़ाई को पूरा बूस्ट करो एंड आप लोगों का सिलेक्शन आप लोगों के हाथ में है। ये एक ट्रिक भी हो सकती है कि कैंडिडेट्स दूसरों को डीमो मोटिवेट करना चाहिए और उनका जो ध्यान है वो डाइवर्ट करना चाहिए ताकि लोग एग्ज़ाम इन चीज़ों में फंसे रहे और ये सोचते रहे कि एग्ज़ाम 28 दिसंबर से नहीं होगा, 25 जनवरी से होगा। तो ये भी एक टाइप की ट्रिक होती है। तो आपको जस्ट अपने एग्ज़ाम पे फोकस रहना है, ठीक है। इस वीडियो के नीचे भी देखना काफ़ी कमेंट्स आएंगे, लोग कहेंगे सर 28 दिसंबर को एग्ज़ाम नहीं होगा। Let me know आप क्या सोचते हो, आपके हिसाब से कब एग्ज़ाम होने के चांसेस है। सो वीडियो अच्छी लगे तो जरूर लाइक करना एंड चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना।